Hello, good morning to all of you. Myself Dr. Rohit Kumar, MBBS student. Now we start uh, biology classification. Uh, हम पहले स्टार्टअप BIOLOGICAL CLASSIFICATION से इसलिए कर रहे हैं क्योंकि BIOLOGICAL CLASSIFICATION एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है बायो स्ट्रीम के अंदर, और ऊपर से इसके अंदर से क्वेश्चंस बहुत सुपरफिशियली आते हैं। सुपरफिशियली मतलब सिर्फ लाइन टू लाइन ऊपर ऊपर क्वेश्चंस आते हैं, ज़्यादा हेक्टिक नहीं है। कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो पढ़ने हैं, डायग्राम क्लियरिटी रखनी है। एंड ये जो लेक्चर है ये बोर्ड के पर्पज से एंड neet स्टूडेंट्स के लिए है, दोनों के लिए सफिशिएंट है, मोर देन सफिशिएंट है। इससे ऊपर ना बोर्ड में आएगा ना ही neet के अंदर आएगा। सुपरफिशियल डेफिनेशन से हम नॉर्मल स्टार्टअप करते हैं। तो पहले स्टार्ट करते हैं। मैं आपको पहले एक, अ, डिटेल एक, अ, स्केच दे देता हूँ कि हम एग्जैक्टली करेंगे क्या। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम एग्जैक्टली करेंगे पहले Monera classes. Okay, first of all हम BIOLOGICAL CLASSIFICATION के अर्थ समझने के बाद हम ये टॉपिक स्टार्ट करेंगे। कौन सा टॉपिक हमारा? किंगडम मोनरा पढ़ेंगे, फिर किंगडम प्रोटिस्टा पे स्टार्ट करेंगे, and then kingdom fungi, Plantae, Animalia, virus, viroids and lichens. तो हमारे ये सीक्वेंस रहेंगे पढ़ाने के लिए। तो अब जैसे कि BIOLOGICAL CLASSIFICATION, तो हम BIOLOGICAL CLASSIFICATION करते क्यों हैं? अब इसमें बायोलॉजिकल टर्म भी है एंड क्लासिफिकेशन टर्म भी है। बायोलॉजिकल मतलब नेचुरल, जो हम नॉर्मली चीज़ों को देखते हैं, जानते हैं, पहचानते हैं अपने एक्स्ट्रा एनवायरनमेंट से। अब प्रॉब्लम ये आई कि हमारे एनवायरनमेंट में बहुत सारी चीज़ें थी भाई, वायरस भी थे, लाइकेंस भी थे, फंजाई भी थी एंड बहुत सारे ग्रुप थे। अब मुझे नहीं मालूम ना फंजाई किसे बोलते हैं फिर स्टार्टिंग में, या किसी भी अदर पर्सन्स को नहीं मालूम कि फंजाई क्या चीज़ है, लाइकेंस क्या चीज़ है, वायरस क्या चीज़ है, बैक्टीरिया क्या चीज़ है। ये डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स आते गए। अब उसके बाद साइंटिस्ट बहुत कंफ्यूज हो गए। अब साइंटिस्ट भी कंफ्यूजन हुए कि इतने सारे टर्म्स हैं, कहाँ रखें, कौन से बैक्टीरिया कहाँ रखें, प्लांट में क्या रख दें, एनिमल में क्या रख दें। छोटे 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 क्राइटेरिया डिफाइन करना स्टार्ट कर दिए। जैसे जैसे हमारी इवोल्यूशन हम अडॉप्ट करते गए धीरे धीरे चीज़ों को। तो क्लासिफिकेशन एक बहुत ज़रूरी है क्योंकि विदाउट क्लासिफिकेशन हम कुछ भी नहीं कर सकते। अब स्टार्टअप करते हैं कि BIOLOGICAL CLASSIFICATION। अब देखो सिंपल यहाँ सब लिखा है स्टार्टिंग में, since the dawn of civilization. Dawn of civilization मतलब सभ्यता के आरंभ के बाद, जैसी हमारी सभ्यता आरंभ हुई, स्टेबलाइज हुई, मतलब हम जानने लगे चीज़ों को, तब से there has been many attempts to classify living organisms. बहुत सारे अटेम्प्ट आए लिविंग ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई करने के लिए कि कैसे लिविंग ऑर्गेनिज्म क्लासीफाई करते हैं, क्योंकि हर कोई अपने मतभेद देता था, हर कोई अपना एक आर्ग्यूमेंट रखता था, एक आर्ग्यू कमेंट करता था कि नहीं ऐसे नहीं ऐसे ऐसे करो। फिर धीरे धीरे आए। अब आगे बढ़ते हैं। It was done instinctively, not using criteria that were scientific, but born out of need to use of our फॉर our own use. मतलब पहले स्टार्टिंग में साइंस का इतना इन्वॉल्वमेंट नहीं था चीज़ों को लेकर के, लोगों की समझ नहीं थी, लोग समझ रहे थे, परख रहे थे चीज़ों को लेकर कि होता क्या है चीज़ें एग्जैक्टली। तब उस टाइम पे लोग क्लासिफिकेशन नॉर्मली ऐसे उठाए कर देते हैं कि चीज़ों का यूज़ क्या है, जैसे कोई पेड़ है, आम है, आम का यूज़ क्या है भाई, उसको एक प्लांट के फॉर्म में रख दिया, कौन से एनिमल का क्या यूज़ है उस पर रख दिया। मतलब सिंपली बात है, हम यूज़ एंड डिसयूज़ पे करते थे। तो फर्स्ट हमारा क्लासिफिकेशन, ओके,
इसमें सेलेक्ट करना सेलेक्ट
अच्छा
चेंज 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 जूम
अच्छा, ऐसे जूम कर सकते हैं।
इधर देखो और पीछे और बस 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 वेरी गुड।
मुझे थोड़ा सा ना सर स्पेस भी चाहिए,
अब ज़्यादा छोटा हाँ और थोड़ा और पीछे बस बस।
ठीक है सर, स्टार्ट करूँ?
हाँ अभी यहाँ बैक कर अभी ये वाले में आ जाएगा बस।
ठीक है। देन, uh, हम कहा थे कि, uh, मैक्सिमम जो स्टार्टिंग क्राइटेरिया होता ना कि वो यूज एंड डिसयूज पे होने लगा था कि हम चीज़ों को कैसे यूज़ करते हैं, कैसे चीज़ों को डिसयूज करते हैं, इन सब चीज़ों पे हमने ज़्यादा फोकस किया। उस टाइम साइंस डेवलप नहीं थी और टेक्निक्स नहीं आई थी, तो चीज़ लोग सिर्फ यूज एंड डिसयूज पे करते हैं। तो मोटी मोटी बात यह है, हमें एनसीईआरटी बताती है कि फर्स्ट नीड टू यूज़, ये इंपॉर्टेंट लाइन है कि हम कैसे चीज़ों को यूज़ करते हैं, डिसयूज पे उन्होंने अटेम्प्ट कर दिया। अब सबसे पहले कपड़ा, रोटी, मकान, ये तीन चीज़ इंपॉर्टेंट होती हैं, तो इन तीन चीज़ों पर हमने यूज एंड डिसयूज पर डिवाइड कर दिया। अब वो जब एक अलग टॉपिक। अब फर्स्ट ऑफ ऑल अर्लीस्ट, सबसे पहले अरिस्टोटल साहब आए थे। अरिस्टोटल साहब एक साइंटिस्ट थे, हालाँकि साइंटिस्ट नहीं थे, एक फिलोसफर थे अरिस्टोटल साहब। तो उनको विज्ञान की ऐसी कोई समझ नहीं थी, बस एक फिलोसफर थे, उनको पता था कि हाँ ठीक है ये सारी चीज़ें होती हैं और ऐसे होती हैं। तो Aristotle was the earliest to attempt a more scientific basis for classification. अब देख रहे हो एक फिलोसफर इंसान आकर के और साइंस की दुनिया में एक अलग ही लेवल का वो एक ऑरा उसने क्रिएट किया है साइंस की दुनिया में अरिस्टोटल साहब ने। उनको नहीं पता क्या है, बस एक फिलोसफर थे, उन्होंने जाना कि ये सब चीज़ें ऐसे ऐसे होती हैं, वेल डिफाइंड क्राइटेरिया किया एंड देन दे दी चीज़ें। तो अरिस्टोटल साहब ने सबसे पहले अर्लीस्ट अटेम्प्ट दिया था more scientific basis of classification. उन्होंने क्या किया था, उन्होंने यूज किया था सिंपल मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स।
अब सिंपल मॉर्फोलॉजी कैरेक्टर्स क्या होते हैं? सपोज दैट मैंने एक पेड़ देखा, एक आम का पेड़ देख लिया। अब आम के पेड़ पे मैंने देखा कि पत्तियां उसकी रेटिकुलेट वेनिएशंस हैं, ये सब पढ़ेंगे अभी आगे, पूरा डिटेल नॉलेज पढ़ेंगे। रेटिकुलेट वेनिएशन है, उस पर फ्लावर पीले रंग का आ रहा है, उस पर एक आम आ रहा है, आम का शेप आ रहा है। तो ये मैंने देखे कि हाँ, एक मैंने वेल डिफाइंड क्राइटेरिया डिफाइन किया कि भाई मॉर्फोलॉजिकल ऐसे ऐसे हैं। अब एक मान के चलो, एक मैंने एक कुत्ता देखा, एक सपोज एक कुत्ता देखा, तो मुझे पता है कि कुत्ते के कान ऐसे होते हैं, स्किन ऐसे होती है, तो डिफरेंट डिफरेंट क्राइटेरिया पे उन्होंने मॉर्फोलॉजिकल क्राइटेरिया पे डिफाइन कर दिया कि simple morphology character to classify plants into trees, shrubs and herbs. अब देखो ये, ये चीज इंपॉर्टेंट है कि मॉर्फोलॉजी क्राइटेरिया पे हम ट्रीज, श्रब्स और हर्ब्स को डिफाइन कर सकते हैं। अब मैं कहीं गया सपोज दैट, तो मैंने देखा एक बहुत बड़ा पेड़ है, तो मैंने उसको ट्री के टर्म में रख दिया। फिर मैं थोड़ा सा और आगे गया, मैंने देखा कि छोटे-छोटे प्लांट्स भी हैं, तो मैंने उनको श्रब्स में रख दिया। श्रब्स मतलब झाड़ी झंगाड़, जो तुम्हारे सारे ऑलमोस्ट चीज़ें होती हैं ना, वही श्रब्स कहलाती हैं, जो झाड़ियाँ होती हैं। अब हर्ब्स, हर्ब्स मतलब वो छोटे-छोटे प्लांट्स जो ग्रीनी लीव्स क्रिएट करते हो ना, तो वो छोटे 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 प्लांट्स मैंने देखा तो मैंने उसको हर्ब्स में रख दिया। हमारी मेडिसिनल, ट्रेडिशनल मेडिसिन, ये सब हर्ब्स के ऊपर काम करती हैं, सब हर्ब्स ही हैं जो ये ट्रेडिशनल मेडिसिन में काम आते हैं। तो हमने सीधा सामने से देख के बताया ना कि भाई ये पेड़ है, ये श्रब है और ये हर्ब्स है, ठीक है। तो ये तो हो गया अरिस्टोटल का क्लासिफिकेशन। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारा नीड टू यूज पे किया था हमने कि कैसे हम दूसरों को यूज एंड डिसयूज पे किया था। दूसरा फर्स्ट जो अर्लीस्ट साइंटिफिक क्लासिफिकेशन है अरिस्टोटल साहब ने दिया था, सिंपल मॉर्फोलॉजी पे दिया था, ठीक है, और उन्होंने डिवाइड किया था ट्रीज, श्रब्स एंड हर्ब्स। अब एक और चीज, प्लांट्स की तो बात हो गई, अब एनिमल्स की बात भी करेंगे। तो उन्होंने एनिमल्स को डिवाइड किया दो ग्रुप के अंदर। वो दो कौन से ग्रुप थे? एक तो वो ग्रुप उन्होंने देखा कि भाई किसी में खून आ रहा है काटने पे, किसी में ब्लड ही नहीं आ रहा है काटने पे। अब ये बताओ ब्लड किस में नहीं आएगा? छोटे छोटे जो इंसेक्ट्स होते हैं उनको अगर तुम मार दोगे तो उनमें ब्लड नहीं आता है, क्योंकि उनमें वो फिर अलग टाइप से ही खोज हुई थी कि उन्हें ब्लड क्यों नहीं आ रहा है। फिर वो आगे पढ़ेंगे हम कि उसमें हीमोलिम्फ होता है एंड ऑल सारी चीज़ें। तो आ, देखा कि कुछ एनिमल्स में ब्लड आ रहा है, तो उनको उसमें डिवाइड किया कि जिनमें रेड ब्लड्स होते हैं, रेड ब्लड होता है, और वो जिनमें रेड ब्लड नहीं होता है। अब जिनमें रेड ब्लड होता है उसको एनिमा बोल दिया, और जिसमें नहीं होता उसमें एनिमा बोल दिया। हालांकि इस चीज़ पे हमें जाने की जरूरत नहीं है, एनिमा एनिमा, हमें इसी बात इतना याद रखना है कि those which has red bloods और वो जिन पे रेड ब्लड नहीं थे, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अब धीरे धीरे अरिस्टोटल के साथ, साहब के साथ और भी सारे साइंटिस्ट ने इसमें जिज्ञासा लेने शुरू की कि चलो BIOLOGICAL CLASSIFICATION का देखते हैं क्या होता है। फिर लीनियस साहब आए, ये अपने उस टाइम के बहुत चर्चित साइंटिस्ट में से एक रह चुके हैं। ये लीनियस साहब ऐसे थे कि इनकी बातों को डिस्कार्ड कोई नहीं कर पाता था, क्योंकि इन्होंने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स भी किए थे और बायोलॉजी फील्ड में अच्छे भी थे ये। तो लीनियस साहब आए, इन्होंने दो किंगडम क्लासिफिकेशन दिया।
तो सबसे पहला साइंटिफिक क्लासिफिकेशन किसने दिया था? अरिस्टोटल साहब ने। उसके बाद लीनियस साहब आए हमारे। लीनियस साहब ने system of classification with Plantae and Animalia, हालांकि उस, उन्होंने कर दिया था ये अरिस्टोटल साहब ने, लेकिन अगर एक साइंटिफिक बेसिस की बात करूँ ना मैं कि जिन्होंने एक आधारभूत दिया, वो लीनियस साहब थे। उन्होंने दो किंगडम आधारभूत दिया था। अरिस्टोटल साहब ने स्टार्टिंग कर दी थी, लेकिन दो किंगडम आधारभूत किसने दिया था? लीनियस साहब ने। इन्होंने क्या बताया था कि प्लांट और एनिमल कि दो ग्रुप बना दिए, एक प्लांट है और एक एनिमल ग्रुप है। अब क्या हुआ, kingdom was developed that include all plants and animals. अब जाहिर सी बात है जितने प्लांट्स प्लांटी किंगडम था उसमें सारे के सारे प्लांट्स भर दिए, और जितने एनिमल्स किंगडम था उसमें सारे के सारे एनिमल्स भर दिए। ठीक है, चलो ये बात भी सही है कि एनिमल्स प्लांट्स को हमने दो डिफरेंशिएट ग्रुप में डाल दिया, किंगडम्स में डाल दिया। अब बात और धीरे धीरे साइंस डेवलप होने लग गई कि फिर बहुत सारे ग्रुप्स आए, फंजाई आए, बैक्टीरिया आए, जिनकी प्रॉपर्टी आश्चर्यजनक सेम थी, लेकिन उनको डाल रखा था प्लांट में। क्यों? अभी अब हम आगे आगे पढ़ेंगे क्यों प्लांट में डाल दिया, क्यों उसमें डिस्प्यूट हुए, वाद विवाद हुए साइंटिस्ट के बीच में। एनसीईआरटी में सब लिखा है, बस प्रॉपर तरीके से लाइन टू लाइन पढ़ने की आवश्यकता है। वो मैं तुमको यहाँ एकदम लाइन टू लाइन आप सबको यहाँ पढ़ा दूंगा एग्जैक्टली। अब देखो, kingdom was developed that include plant animal respectively. This system did not distinguish between the eukaryote and prokaryote. अब यहाँ पर लीनियस साहब की जो थ्योरी थी, जो इन्होंने जो दिया था कि एनि प्लांट और एनिमल के अंदर, इसमें डिस्प्यूट्स आना शुरू हो गए। क्या ये प्रोकैरियोट यूकैरियोट्स को नहीं बता पाए? अब आप बोलोगे कि प्रोकैरियोट यूकैरियोट पहले नहीं थे क्या? पहले थे, लेकिन पहले उस पर ध्यान नहीं दिया गया था, उन पर स्टडी नहीं की गई थी प्रोकैरियोट यूकैरियोट पे, तो ये नहीं बता पाए थे कि प्रोकैरियोट और यूकैरियोट को इन्होंने सीधा प्लांट में डाल दिया। क्यों? इनको लगा प्लांट पे इन्होंने एक वेल डिफाइंड क्राइटेरिया डिफाइन किया था कि प्लांट का मतलब उन पे सेल वॉल होना। अब प्लांट का सेल वॉल होना, अब प्लांट सेल वॉल तो यूकैरियोट की सेल पे भी है, प्रोटिस्टा जो हमारे यूकैरियोट में बहुत सारे आते हैं, यूग्लिनोइड्स है, उन पे सेल वॉल है, प्लांट में डाल दिया। और पूरा मोनेरा जगत पे तो सेल वॉल है ही, उनको प्लांट में डाल दिया। तो ये इनके थोड़े डिस्प्यूट्स थे कि इन्होंने क्या किया कि यूकैरियोट एंड प्रोकैरियोट्स को डिस्टिंग्विश नहीं कर पाए। अब यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर को डिस्टिंग्विश नहीं कर पाए। कुछ प्लांट थे जो आप जितने हम प्लांट्स नॉर्मल देखते हैं प्लांट वर्ल्ड में, वो सब मैक्सिमम मल्टीसेलुलर हैं। कुछ यूनिसेलुलर होते हैं, बहुत सारे प्लांट्स यूनिसेलुलर होते हैं, तो उसमें स्पाइरोगेरा हो गया, ये सारे और भी बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट हैं, जैसे क्लेमाइडोमोनास हो गया, यूनिसेलुलर है, हालांकि स्पाइरोगेरा भी मल्टीसेलुलरिटी में आ जाता है, लेकिन क्लेमाइडोमोनास ये यूनिसेलुलर है। तो ये में ही बहुत दिक्कत पड़ने लग गई कि क्या करें कि यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर में हम उनको डिफ्रेंशिएट नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि दोनों में ही वेल डिफाइंड सेल वॉल है। तो उसी वजह से लीनियस साहब को इतना नहीं था, क्योंकि उस टाइम पे साइंस इतनी थी, इस, इतना इन्होंने कर दिया, यही बहुत बड़ी बात थी कि इन्होंने स्टार्टअप दिया चीज़ों को, ये अपने आप में ही बहुत बड़ा था।
फिर unicellular multicellular organisms and photosynthetic green algae और नॉन फोटोसिंथेटिक ग्रीन एल्गी। अब जाहिर सी बात है धीरे धीरे साइंस आगे बढ़ रही थी तो तरक्की भी होती जा रही थी और algae fungi different different group निकल के आ रहे थे। अब उसमें क्या हुआ कि ये फोटोसिंथेटिक नॉन फोटोसिंथेटिक को नहीं कर पाए क्लियर, और जैसे कि सपोज that हमारे जो प्लांट्स हैं वो फोटोसिंथेटिक हैं और हमारी फंजाई हैं वो नॉन फोटोसिंथेटिक हैं। अब फंजाई, फंजाई भी, भी सेल वॉल होती है, दैट्स वाई उन्होंने सबको प्लांट में डाल दिया था। तो ये बहुत डिस्प्यूट्स रहे। क्या क्या डिस्प्यूट रहे थे? प्रोकैरियोट यूकैरियोट को नहीं पहचान पाए थे, यूनिसेलुलर मल्टीसेलुलर को नहीं पहचान पाए थे, और ये आपका कहते हैं फोटोसिंथेटिक और नॉन फोटोसिंथेटिक। एक चीज यहाँ लिखा है इन्होंने ग्रीन एल्गी, और वहां पर लिखा है उन्होंने फंजाई। ये चीज ध्यान रखना कि नॉन फोटोसिंथेटिक कौन है, फंजाई, और फोटोसिंथेटिक कौन है, एल्गी। ठीक है, अब पढ़ते हैं। ठीक है, अब classification of organism into plants and animal was easily done and was easy to understand, but a large number of organisms did not fall into either categories. मतलब ठीक है, क्लासिफिकेशन चीजें आसान तो हुई थी, लेकिन इसमें बहुत बहुत सारे लार्ज नंबर ऑफ जो कैटेगरीज थे वो, एक सेकेंड, इसमें जो बहुत सारे जो लार्ज नंबर ऑफ कैटेगरीज थे वो इसमें आ ही नहीं रहे थे। आसान चीज़ें बहुत हुई थी सारी, लेकिन इसमें चीज़ें कुछ आ रही थी कुछ हद तक, कुछ हद तक नहीं आ रही थी। इन्होंने एक चीज़ लिखा है कि large number of organisms, large number of organisms का मतलब कि ये इनएडिक्वेट हो गया ना। अगर इसमें कुछ ही एक्सेप्शन होते तो मैं प्लांट एनिमल को अलग ही नहीं करता, मैं प्लांट्स के अंदर जो ग्रुप रह रहे हैं उनको ग्रुप रहने देता, एनिमल में जो रह रहे रहने देता, इतनी मेहनत नहीं करते लीनियस आपके उस पर कॉन्सेप्ट पे। लेकिन लार्ज नंबर ऑफ ऑर्गेनिजम्स अलग आने लग गए कि प्लांट्स के अंदर हमने बहुत सारे ऐसे रख दिए जो आ ही नहीं रहे थे प्लांट की कैटेगरी के अंदर, तो इसलिए हमने इनको अलग किया। अब देखो इसमें एक चीज लिखी है, hence a two kingdom classification used for long time. बहुत सालों में समय तक, कई सालों तक लॉन्ग टाइम तक एक प्लांट किंगडम क्लासिफिकेशन चलता रहा क्योंकि अच्छा था और इजीली टू अंडरस्टैंड था। एंड लिखती है ऊपर से कि यहाँ लिखती है कि and was easy to understand, आसान था, इसी वजह से काफी लॉन्ग टाइम तक चला था। And was found to inadequate, बाद में फिर बहुत लॉन्ग टाइम तक चला, जैसे जैसे हमारी खोजें आगे बढ़ती रही, बहुत सारे हम चीज़ जानते रहे, पहचानते रहे, तो फिर ये पता चला कि ये हमारे लिए उतना पर्याप्त नहीं है, इनएडिक्वेट है। इनएडिक्वेट मतलब पर्याप्त नहीं है हमारे लिए, है ना। अब क्या हुआ, beside gross morphology a need was also felt for including other characteristics. मतलब ठीक है ग्रॉस मॉर्फोलॉजी को रखो आप, लेकिन उसके अलावा, बिसाइड मतलब अलावा, उसके अलावा और भी बहुत सारी चीजें इंक्लूड की, जैसे कि A need was also felt, इस चीज़ की हमें जरूरत एहसास या महसूस होने लगी कि including other characters like cell structure, हमें सेल स्ट्रक्चर कहने लग गया क्योंकि भाई बहुत टाइम बाद ये अरिस्टोटल, ल्यूवेनहुक, ये सारे जो साइंटिस्ट आए थे, फिर हम सेल के अंदर मुंह दे चुके थे अपना, कि हमने देख चुका था कि सेल स्ट्रक्चर क्या है, न्यूक्लियस क्या है, क्रोमोसोम क्या है, उनके well defined specific structure, cell wall के कंटेंट देख रहे थे। तो हम ऑलमोस्ट वो सारी चीज़ें जान चुके थे कि हाँ क्या क्या है, कैसे कैसे नहीं है। अब चीज़ें जानना, हमने चीज़ें जानना शुरू करी तो जाहिर सी बात है जितना डीप जाते जाओगे उतना ज़्यादा चीज़ें उभर के आएंगी, उतने ज़्यादा चीज़ों को डिस्प्यूट बढ़ेगा कि प्लांट में तो हमने ऐसे रखा था लेकिन इसमें तो ये चीज़ मिल रही है, तो ये सब चीज़ें आई। नेचर ऑफ सेल वॉल, देखो बोला था nature of cell wall most important, कि क्योंकि प्लांट के लिए जो मतभेद हुए थे वो सेल वॉल को ही लेके हुए थे कि सब में सेल वॉल है लेकिन आप सभी को क्यों रख दे रहे हो, यूनिसेलुलर मल्टीसेलुलर में भी सेल वॉल है, आप उसमें भी रख दे रहे हो प्लांट को, नॉन सिंथेटिक फोटोसिंथेटिक, फोटोसिंथेटिक को रख दे रहे हो एक साथ, उसमें भी सेल वॉल है। तो सारी चीज़ें सेल वॉल को लेके हुआ था। And mode of nutrition, mode of nutrition मतलब कि वो सेप्रोफिटिक है, फोटोसिंथेटिक है, नॉन फोटोसिंथेटिक है। तो धीरे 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 चीज़ें सरल होने लगी। हैबिटाट कि वो कहाँ रहते हैं, कोई पानी में रहकर टेरेस्ट्रियल है, कोई एक्वेटिक है, कोई कहीं रहता है, कोई जीरोफिटिक एडेप्टेशन है किसी का। मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन कि उनके रिप्रोडक्शन के मेथड कैसे हैं, वो किस टाइप से रिप्रोड्यूस करते हैं, किस टाइप से प्रोजनी को आगे बढ़ाते हैं, एक या दो, ऐसे करके डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स हैं। एक चीज़ यहाँ टर्म लिखी होती है इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप्स, ये टर्म समझना थोड़ा इंपॉर्टेंट है। इवोल्यूशनरी, इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप का मतलब होता है कि आपके जो पूर्वज हैं उनसे आपके क्या संबंध हैं, आपके जो इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप मतलब पूर्वज से आपके संबंध, मतलब जैसे कि सपोज दैट एक प्लांट है, अब प्लांट से पहले तो स्टार्टिंग में वो ब्रायोफाइटा, फिर ब्रायोफाइटा से टेरिडोफाइटा, ऐसे डिफरेंट डिफरेंट इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप में आए हैं ना, तो उनसे आपके क्या रिलेशन है, तो वो इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप बताते हैं। मैं इसको आगे हम बहुत अच्छे से डिटेल में इसको समझेंगे एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप को। अभी बस आप ही समझिए कि नेचुरल वॉल है, mode of nutrition, habitat, method reproduction, evolution relationship. Evolution important इसलिए भी है ना क्योंकि सपोज that हमारे पास कोई मिसिंग लिंक है, हमें पता नहीं चल रहा कहाँ से ही क्या आया, तो उसके लिए एवोल्यूशन रिलेशनशिप ढूंढना बहुत आसान होता है कि एवोल्यूशन रिलेशनशिप्स के अकॉर्डिंग हम सारी चीज़ों को नॉर्मलाइज कर लेते हैं कि हाँ ठीक है ये ऐसे ऐसे आया होगा। बताएंगे इसको एवोल्यूशन रिलेशनशिप को बहुत अच्छे से डिटेल में एनालिसिस करेंगे इसकी। Classification system for the living organisms have hence undergone several changes. अब पता चला धीरे सब चीज़ें पता चलने लगी तो धीरे धीरे क्लासिफिकेशन सिस्टम भी चेंज होने लग गए, तो ऑलमोस्ट सारी चीज़ें जब एकदम क्लियर आउट होने लगी तो क्लासिफिकेशन सिस्टम चेंज होंगे। अब क्या होगा था, टाइम के साथ चेंज हुआ। Through the plant animals kingdom have been a constant under all different system. एक चीज़ और ध्यान रखना कि धीरे धीरे चीज़ें तो चेंज हुई हैं, लेकिन हमने जो लीनियस साहब ने प्लांट और एनिमल को बताया था वो, वो तो हमेशा कांस्टेंट ही है। अभी जितनी डिफरेंट डिफरेंट और किंगडम्स आने लग जाएंगे तो चीज़ें कांस्टेंट रहने लग जाएंगी। एक चीज़ याद रखना कि ऐसा नहीं है कि प्लांट और एनिमल किंगडम वो बना के चले गए तो उनकी वजह से हम कांस्टेंट रखें, नहीं।
जब वो जो चीज़ पहले से सिस्टम में है उसको हटाना वहाँ से ठीक नहीं है। क्यों? क्योंकि हम उसमें और चीज़ें इंक्लूड कर सकते हैं या और दूसरे सिस्टम बना सकते हैं। तो वही चीज़ है कि प्लांट और एनिमल किंगडम को अभी भी परसिस्टेंट रखा गया। Have been done constant under the include under this kingdoms have been changing, और इसके अंदर धीरे धीरे चेंजिंग करते गए। The number and the nature of other kingdoms have also been understood differently different scientist over the time. अब देखो धीरे धीरे <coughs> क्या हुआ कि प्लांट एनिमल के बाद धीरे धीरे डिफरेंट डिफरेंट साइंटिस्ट समझते गए और धीरे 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 किंगडम्स प्लांट्स में, फिर एनिमेलिया के अंदर और प्रोटिस्टा आ गया, मोनरेंट्स आ गए, फंजाई आ गई, ये सारे सारे वो आ गए अपने पास किंगडम्स आ गए। तो आगे बढ़ते हैं। <coughs> देखो यहाँ पर लिखा है कि कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फाइव किंगडम। हालांकि मैंने बताया नहीं आपको, बस मैंने सिर्फ ये बता दिया था कि टू किंगडम क्लासिफिकेशन आ गए थे, कौन कौन से, प्लांट, एनिमल। उसके बाद फिर डिफरेंट डिफरेंट साइंटिस्ट के नाम आते हैं, वो जानने की कोई आवश्यकता नहीं है, ना ही कभी neet में पूछा जाता है, ना ही कहीं बोर्ड के एग्जाम पूछा जाता है, एनसीईआरटी सफिशिएंट है। बस आप जान लो कि फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में फर्स्ट प्लांटे आता है, एनिमेलिया, फिर धीरे उसके बाद आए प्रोटिस्टा, उसके बाद आए मोनरन्स, देन आए फंजाई। फंजाई जो है लास्ट किंगडम ऑफ क्लासिफिकेशन था, उसको आर एच विटाकर साहब ने दिया था। अभी आर एच विटाकर साहब की हम बाद में बात करेंगे, वो जब आएगा। पहले तो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन हम कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ लेते हैं कि क्या कैरेक्टर्स हैं फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के। बस ये याद रखिए आर एच विटाकर साहब ने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन का जन्म, उन्होंने ही जन्म दिया था, क्योंकि फंजाई का एक ऐसा डिस्प्यूट आ रहा था कि समझ में नहीं आ रहा था कि फंजाई को रखे कहाँ पर। फोटोसिंथेटिक, नॉन फोटोसिंथेटिक भी है, सेल वॉल भी है, सेप्रोफिटिक न्यूट्रिशन भी है, हिटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन भी है। अब वो एनिमल और प्लांट्स, इन दोनों काइनेटिक लिंक बन चुका था कि करे तो करेंगे, एनिमल में रखे, प्लांट्स में रखे। हालांकि एनिमल में तो साफ रूप पे डिस्कार्ड हो गया था, क्यों? क्योंकि एनिमल्स की किसी भी सेल्स पे सेल वॉल नहीं होती है, तो साफ तौर पे एनिमल में मना कर देते कि वो नहीं रखा जाएगा। प्रॉब्लम ये आई कि उसको कहाँ रखें, कि प्लांट्स में हिटोट्रॉफिक में रखें कि ऑटोट्रॉफिक। प्लांट्स ऑटोट्रॉफिक होते हैं, तो इसी वजह से फंजाई को एक अलग ही सेपरेट ग्रुप में रख दिया ताकि कोई डिस्प्यूट ही ना हो कि हाँ ठीक है सेपरेट ग्रुप में अलग रखो, इसको विवाद ही खत्म। <coughs> अभी ये देखते हैं फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन। अब जो सारी बात हुई थी कि एक हमने बोला था ना कि नए नए क्राइटेरियाज यूज करेंगे हम फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के लिए, तो पहले क्राइटेरिया में क्या है, सेल टाइप। अब सेल टाइप में क्या है, हमने बोला था ठीक है मैंने plant, Animalia, then Protista, Monera and fungi, ये सीक्वेंस थे साइंटिस्ट के खोजने के, लेकिन हमको उससे मतलब नहीं, हमको पढ़ना है एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग। तो फर्स्ट उन्होंने किंगडम में दिया है मोनेरा।
मोनरा मतलब जितने भी प्रोकैरियोट्स हैं अपने, जितने भी ऑल प्रोकैरियोट्स, वो सब के सब किसमें आते हैं? मोनरा ग्रुप्स के अंदर आते हैं, ठीक है। फिर प्रोटिस्टा में यूकैरियोट्स आते हैं। यूकैरियोट्स में कौन से होते हैं? ऑल यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स, क्योंकि हमें प्रॉब्लम पड़ रही थी कि मल्टी सेलुलर यूकैरियोट्स कहाँ रखें, किसमें रखें। अब प्रोटिस्टा क्या होती है? प्रोटिस्टा को एक चीज और नाम दिया था, dustbin of kingdom. Dustbin of kingdom, dustbin of kingdom इसलिए क्यों बोलते हैं? क्योंकि अगर किसी भी चीज़ का पता ना चलता है ना कि ये चीज़ कहाँ जा रही, कहाँ रखें, तो उसे सीधा प्रोटिस्टा में उठा डाल देते हैं कि प्रोटिस्टा में होगा ये। तो प्रोटिस्टा में क्या आता है? यूनिसेलुलर यूकैरियोट आते हैं। अब वो उन पर सेल वॉल हो भी सकती है, सेल वॉल नहीं भी हो सकती है, तो वो सब यूनिसेलुलर यूकैरियोट प्रोटिस्टा में आते हैं। पूरा डिटेल एनालिसिस है यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक एनसीईआरटी में, मच मोर देन सफिशिएंट है for NEET and board examination. Eukaryotic cell होती है, फंजाई यूकैरियोटिक है, प्लांटी यूकैरियोटिक है, एनिमिलिया सब यूकैरियोटिक है। मतलब हमें क्या पता लगा कि मोनरा सिर्फ एक ऐसा ग्रुप है जो प्रोकैरियोट है, बाकी सबके सब ग्रुप यूकैरियोट्स हैं। अब दूसरी बात करते हैं cell wall, most and most and most most important cell wall. Cell wall से क्वेश्चन उठते हैं कहाँ, neet के पर्पज से अगर मैं बात करूँ, non cellulosic polysaccharide plus amino acids. Monera group के अंदर जो तुम्हारी सेल वॉल है ना, वो पॉलीसेकेराइड, ठीक है, प्लस अमाइनो एसिड से बनी होती है और नॉन सेलुलोसिक होती है। या नॉन सेलुलोसिक का मतलब क्या है कि अगर ये सेलुलोज की बनी होती तो हम इसको प्लांट्स में रख सकते थे, क्योंकि यही डिफ्रेंशिएट किया था प्लांट्स को और ये बैक्टीरिया के सेल वॉल्स को, क्योंकि बैक्टीरिया की सेल वॉल नॉन सेलुलोसिक थी और प्लांट की सेल वॉल सेलुलोसिक थी, दैट्स वाई हम डिफ्रेंशिएट नहीं कर पा रहे थे। लेकिन जब डीपली स्टडी हुई माइक्रोस्कोपी के थ्रू से, बायोकेमिस्ट्री का डिपार्टमेंट आगे बढ़ा, तब पता चला कि नॉन सेलुलोसिक और पॉलीसेकेराइड प्लस अमाइनो एसिड से मिलकर बनी होती है। पॉलीसेकेराइड्स मतलब बहुत सारे डिफरेंट कार्बोहाइड्रेट्स के चेन्स और ग्रुप होते हैं, उसमें अमाइनो एसिड्स की लिंकिंग होती है, ठीक है। <coughs> उतना डीप जाने की आवश्यकता नहीं है। प्रोटिस्टा मैंने बोला था कि प्रेजेंट इन सम, मैंने बोला था ना कि प्रोटिस्टा एक डस्टबिन की तरह है, उसमें सेल वॉल हो चाहे किसी का सेल वॉल ना हो, दैट डजेंट मैटर, आप रखो उसके अंदर। देखो ना, प्रेजेंट इन सम, कुछ कुछ में प्रेजेंट होती है। फंजाई की बात करें तो फंजाई में काइटिन प्रेजेंट होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है कि काइटिन, इस चीज़ पे ध्यान रखा जाए कि फंजाई की सेल वॉल किस चीज़ से बनी होती है बेटा, काइटिन से बनी होती है फंजाई की सेल वॉल, है ना। और ये बहुत रिपीटिव टाइप क्वेश्चन आता है neet के अंदर। प्लांट में तो ऑलरेडी सेलुलोज बता चुका हूँ, इसी वजह से मतभेद हुआ था सेलुलोज की वजह से कि उनकी नॉन सेलुलोज इनकी सेलुलोजिक। एनिमिलिया तो साफ तौर पे मना किया कि सेल वॉल नहीं होती है, एबसेंट है, इसी वजह से एनिमिलिया में तो कोई दिक्कत ही नहीं थी हमें, क्योंकि सेल वॉल एक मेन क्राइटेरिया रहा है अब तक की पूरी जर्नी का, जो सारी चीज़ें, और एनिमिलिया में तो था ही नहीं, दैट्स वाई एनिमिलिया कोई प्रॉब्लम कोई इशू नहीं थी। सिर्फ प्रॉब्लम कहाँ था, मोनरा और ये फंजाई इन सब में था, क्योंकि इन सब की डिफरेंट डिफरेंट सेल वॉल्स थी एंड ऑल। प्रोटिस्टा के अंदर सेल वॉल किसी में होती किसी में नहीं होती है। हम न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की बात पढ़ते हैं।
<coughs> अब क्या हुआ था ना कि जब कोर्स ऑफ इवोल्यूशन के अनु-, अ, अनुसार क्या हुआ था कि ज-, जब किसी चीज़ का निर्माण हुआ था ना सेल का, तो उसमें कुछ प्राणियों में तो कुछ ऐसा था कि वेल डिफाइंड न्यूक्लियस ही नहीं था। वेल डिफाइंड न्यूक्लियस मतलब उन पे न्यूक्लियर की मेम्ब्रेन नहीं थी। अभी हम इसको न्यूक्लियर की मेम्ब्रेन, इसको यहाँ पढ़ते हैं कि न्यूक्लियर की मेम्ब्रेन एब्सेंट है। इसका जो पूरा डिटेल एनालिसिस है ना वो आपका cell the unit of life में पूरे अच्छे तरीके से पढ़ा जाए कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन किस चीज़ से बनी होती है, क्या काम करती है, पर्पस क्या है। बस याद रखो न्यूक्लियर की मेम्ब्रेन नहीं होती है। न्यूक्लियर की मेम्ब्रेन ना होने का मतलब ये नहीं कि उनके पास न्यूक्लियस नहीं है या फिर वेल डिफाइंड न्यूक्लियस। हाँ, बस ये कह सकते हैं कि वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं है। पर्पस सारे काम होते हैं भाई, न्यूक्लियस के बिना कोई काम नहीं हो सकता, न्यूक्लिएट फॉर्म में होते हैं। तो न्यूक्लियस एब्सेंट है ना, ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट है बट न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। और प्रोटिस्टा में प्रेजेंट है, उन सब, सब में प्रेजेंट होंगे, ठीक है। बस एक मोनरा ग्रुप है, इसमें प्रेजेंट नहीं होते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। बॉडी की ऑर्गेनाइजेशन, इनका सेलुलर है, इनका भी सेलुलर है, इनका मल्टी सेलुलर लूज टिश्यू। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ पर लूज टिश्यू लिखा है इन्होंने, मतलब यहाँ पर टिश्यू का निर्माण हो चुका है लेकिन टिश्यू से चीज़ें आगे बनना शुरू नहीं हुई हैं अभी। आगे यहाँ देखो, यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर टिश्यू बन चुका है, ऑर्गन बन चुके हैं टिश्यू से, लेकिन यहाँ पर सिस्टम नहीं बना है अभी। प्लांट्स में सिस्टम नहीं है कोई। प्लांट्स में देखा है कभी रेस्पिरेटरी सिस्टम देखा है कभी, सर्कुलेटरी सिस्टम देखा है कभी, एक्सक्रीटरी सिस्टम देखा है? सिस्टम नहीं होते ना, दैट्स वाई। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। एमसीक्यू लेवल पर अगर देखा जाए ना neet के अंदर या बोर्ड लेवल पे, तो टिश्यू और ऑर्गन ये सिर्फ पाए जाते हैं प्लांट में, लेकिन प्लांट में सिस्टम नहीं पाए जाते हैं, है ना। सर्कुलेटरी सिस्टम है, एक्सक्रीटरी सिस्टम है, ये सब चीज़ों के लिए प्लांट रिफ्यूजन का काम करता है, वो पता पढ़ाएंगे आपको। लेकिन एनिमिलिया देखो सब लिखा है, टिश्यू, ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम, सारी चीज़ लिखी है ना, टिश्यू, ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम। तो ये चीज़ याद रखना कि फंजाई में हमारे पास टिश्यू आ चुके हैं, प्लांट में उन टिश्यू का यूज हो चुका है, मतलब ऑर्गन बन चुके हैं। आगे पढ़ा एनिमिलिया, सब कुछ हो चुका है, क्या टिश्यू, ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम बन चुके हैं, circulatory system, respiratory system, cardiac system, vascular, सारे सिस्टम बन चुके हैं, ठीक है। अब पढ़ते हैं मोड ऑफ न्यूट्रिशन। भाई बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है मोड ऑफ न्यूट्रिशन, खाएंगे नहीं तो क्या करेंगे। ऑटोट्रॉफिक मतलब कीमोसिन। एक सबसे इंपॉर्टेंट एक चीज़ ध्यान रखना कि मोड ऑफ न्यूट्रिशन सबसे ज़्यादा, सबसे वास्ट मेजोरिटी की बात करूँ तो मोनरा में पाई जाती है। फर्स्ट नंबर पे आता है ये ग्रुप मोड ऑफ न्यूट्रिशन में। सेकंड नंबर पे कौन सा ग्रुप आता है? फंजाई। फंजाई के मोड ऑफ न्यूट्रिशन और ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। फर्स्ट नंबर सबसे ज़्यादा मोड ऑफ अगर न्यूट्रिशन ऐसे बोला है कि सबसे ज़्यादा मोड ऑफ न्यूट्रिशन में कौन है, चार ऑप्शन में मोनरा, फंजाई सब दे रखे हो, तो फर्स्ट हम मोनरा पे जाएंगे। सपोज that अगर मोनरा नहीं है और फंजाई है और डिफरेंट ग्रुप्स हैं, इसके प्लांटे हैं, तो हम फिर, फिर फंजाई पे जाएंगे, ठीक है। तो इसकी मोड ऑफ न्यूट्रिशन में ऑटोट्रॉफिक है, मतलब स्वयं से खाना बना सकते हैं। कीमो ऑटोट्रॉफिक में अब देखो, अब ऑटोट्रॉफिक में डिफरेंट डिफरेंट ब्रांच आ गई। कौन सी ऑटोट्रॉफिक में? कीमोसिंथेटिक एंड फोटोसिंथेटिक, दो आ गए ना। कीमोसिंथेटिक मतलब जो केमिकल से बनाए, जैसे कि हमारे ये, अ, फॉ-, फॉस्फोरस बैक्टीरिया होते हैं, सल्फर बैक्टीरिया होते हैं, हाइड्रोजन सल्फाइड का यूज़ करते हैं, वाटर का यूज़ नहीं करके। आगे वो पढ़ोगे कि वाटर स्प्लिट करता है तभी हाइड्रोजन स्प्लिट करता है, ये वॉन नील ने बताया था साहब ने ये।
तो ये ऑटोट्रॉफिक में कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया होते हैं और फोटोसिंथेटिक। फोटोसिंथेटिक जानते हो, फोटो मतलब लाइट, सिंथेटिक मतलब कुछ भी बनाना उसे, तो फोटोन की मदद से सारी चीज़ें को क्लियर आउट कर देना, ठीक है। <clears throat> अब, अब उसमें है हिट्रोट्रॉफिक। अब हिट्रोट्रॉफिक में देखना चीज़ सैप्रोफिटिक एंड पैरासिटिक। अभी मैंने दो मोड ऑफ न्यूट्रिशन बताया, कौन से, ऑटोट्रॉफिक और हिट्रोट्रॉफिक। ऑटोट्रॉफिक में दो मोड ऑफ न्यूट्रिशन थे, कीमोसिंथेटिक एंड फोटोसिंथेटिक, याद रखना है सिर्फ सारी चीज़ों को। फिर आता है हिट्रोट्रॉफिक। हिट्रोट्रॉफिक में दो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है, कौन से, सैप्रोफिटिक एंड पैरासिटिक। अब इन पे बात कर लें थोड़ा, सैप्रोफिटिक एंड पैरासिटिक क्या है, एनसीईआरटी ने इनको दिया नहीं है लेकिन ये समझना जरूरी है। सैप्रोफिटिक मतलब डेड ऑर्गेनिज्म पे, मतलब जो तुम्हारे ये डेड मर जाता है कुछ भी, और, अ, कुछ भी वेस्ट मटेरियल है, है ना, जो ये अपने इन्वायरमेंट में जो भी ये डेड बॉडीज हैं जितनी भी हर चीज़ की, उनको फीड करता है, सैप्रोफिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। और दूसरा जो है आपका पैरासिटिक। पैरासिटिक मतलब किसी भी लिविंग पे, अब जैसे कि हमारी जो ये साइकिल चलती है ना, डिजीज साइकिल, अभी MBBS में आओगे फर्स्ट ईयर में तो पूरा डिजीज साइकिल ही पढ़ेंगे ये पूरा। तो डिजीज साइकिल में क्या होता है कि आपका पैरासाइट मोड ज़्यादा होता है। पैरासाइट मोड मतलब हम लिविंग बॉडी हैं, होस्ट है, और होस्ट पे फिर वो बैक्टीरिया आएगा एंड हमें पैरासाइट करेगा, हमें फीड करेगा, अपनी साइकिल पूरी करेगा, तो वो पैरासाइटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन है, ठीक है। मोनरा हो गया। प्रोटिस्टा के अंदर ऑटोट्रॉफिक, फोटोसिंथेटिक एंड हेटरोट्रॉफिक है। अब इसमें हेटरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन में आपका पैरासिटिक और सेप्रोफिटिक दोनों आएगा। इन्होंने यहाँ लिखा नहीं है, क्यों नहीं लिखा? क्योंकि इन्होंने यहाँ पहले से डिफाइन कर लिया कि सेप्रोफिटिक पैरासिटिक ऑलरेडी हेटरोट्रॉफिक के मोड ऑफ न्यूट्रिशन है। फंजाई सब जानते हैं कि सेप्रोफिटिक है, फंजाई में कोई भी ऑटोट्रॉफिक नहीं होता। ये परफेक्ट है कि फंजाई की वॉल काइटिन की बनी होती है एंड फंजाई पूरा group heterotrophic mode of nutrition को फॉलो करता है। प्लांट की बात करें, पूरा फुल ग्रुप ऑटोट्रॉफिक है, कोई भी इसमें नहीं है। हाँ ठीक है, कुछ कुछ एक्सेप्शन है, इसकी पैरासिटिक प्लांट है कुछ और डिफरेंट डिफरेंट है ना, ब्लैडर वॉर्ट हो गया, बहुत सारे प्लांट्स हो गए, कुछ ऐसे प्लांट हैं, वेनिस फ्लाई ट्रैप है, ये पैरासिटिक मोड करते हैं, ठीक है, ये मतलब दूसरों से खाना हेटरोट्रॉफिक मोड करते हैं, लेकिन वो एक्सेप्शन में आते हैं, बाकी उनका कोई इशू नहीं है, सिर्फ ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन ही लिखेंगे अभी नीट एंड बोर्ड लेवल पे अगर देखा जाए तो। एनिमिलिया सारे, होलोजोइक, होलोजोइक का मतलब क्या होता है, है ना, देखो हेटरोट्रॉफिक में एक मोड ऑफ न्यूट्रिशन यहाँ पर हमें देखने को मिला, कौन सा, ये मोस्ट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको लाइन लगाना कि एनिमल का जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है ना वो होलोजोइक है, मतलब सॉलिड फॉर्म में फूड लेना अंदर। अच्छा, फंजाई का मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या है? फंजाई का मोड ऑफ न्यूट्रिशन ठीक है, हमने मान लिया कि ये सेप्रोफिटिक है एंड पैरासिटिक है। फंजाई क्या करता है ना कि दो टाइप से वो करता है, क्या कि वो क्या करता है कि जो डाइजेस्टिव एंजाइम है ना उसके, उसको बाहर किसी सरफेस पे डाल देता है, है ना, और फिर उस सरफेस को वो लिक्विड फॉर्म में बदल देता है एंड देन उसको सक करता है, ठीक है। लेकिन होलोजोइक में क्या होता है कि हम सॉलिड फॉर्म लेते हैं। अब तुम बोलोगे पानी भी तो पी रहे हैं ना सर हम, लेकिन वो ऐसा सॉलिड फॉर्म क्यों कि हम मैक्सिमम टाइम मैक्सिमम चीज़ें सॉलिड फॉर्म में लेते हैं, है ना। पानी ऑलमोस्ट कितना लेते हैं, लेकिन मैक्सिमम टाइम सॉलिड खाना खा रहे हो, सब सॉलिड फॉर्म में खा रहे हो, है ना। लेकिन ये फंजाई का क्या है, फंजाई का ऐसा नहीं है, फंजाई का वो मैक्सिमम सारी चीज़ें ऑलमोस्ट वो पहले डाइजेस्टिव एंजाइम बाहर सिक्रेट करती है, वो पूरा एंजाइम उसको गला देता है, देन फिर उसको सक आउट कर लेती है अंदर की तरफ को, ठीक है। तो ये पूरा चार्ट है, इसको बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना है। इसमें सबसे जो इंपॉर्टेंट बताई मैंने क्या बात, काइटिन, दूसरा प्लांट का सेलुलोज, और तीसरा non cellulosic polysaccharide plus amino acid. ये तो हंड्रेड वन परसेंट आपको याद रखने हैं कि मोनरा की सेल वॉल किस चीज़ से बनी है, पॉलीसैकेराइड प्लस अमाइनो एसिड, ये याद ही रखना है किसी कीमत पे। और तीसरी चीज़ कौन सी बताई थी मैंने, लूज टिश्यू याद रखना है, टिश्यू एंड ऑर्गन याद रखना है, टिश्यू ऑर्गन ऑर्गन सिस्टम याद रखना है कि ऑर्गन सिस्टम में कहाँ स्टार्ट हुआ था, स्टार्टअप एनिमल से ऑर्गन सिस्टम स्टार्टेड हुआ है, लेकिन ऑर्गन्स बन कहाँ गए थे, आपके प्लांट हैं। बस इतना है अभी, और अभी आगे चलते हैं। अब देखो ये विटाकर साहब की बात आ गई।
जी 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 एडजस्ट कर लो।
अब देखिए आर एच विटाकर, मैंने बोला था, बताया था ना कि ये फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन की जो स्थापना की थी वो विटाकर साहब ने की थी, है ना। ईयर मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए एक तो फर्स्ट ऑफ ऑल neet के पर्पज से ना कुछ ही चीज़ें इंपॉर्टेंट है, ईयर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस कुछ कुछ चीज़ें हैं, कुछ ईयर्स हैं जो इंपॉर्टेंट्स हैं, वो मैं आपको पूरा इस होल सेशन में बता दूंगा कौन कौन से ईयर इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से ईयर हमें जानने हैं कि क्या क्या है, सारे ईयर नहीं जानने। तो R H Whittaker 1969 most important है, ये पूछ लेता है अक्सर मेडिकल एग्जाम में, इसकी neet के एग्जाम में पूछ लेता है कि आर एच विटाकर ने कौन से ईयर में किया था, 1969 के अंदर। इन्होंने क्या था, प्रपोज फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन, इन्होंने क्या फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में किया था, उसमें इन्होंने खोज की थी किसकी, फंजाई की। ये इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा, है ना, ऐसे नॉलेज के लिए कि फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में इन्होंने किसी खोज की थी, फंजाई की। <coughs> अब डिफाइंड as him were named Monera, Protista, Fungi, Plantae and Animalia. हालांकि ये ये जो एनिमिलिया, प्लांटे, प्रोटिस्टा और मोनरा, ये डिफरेंट डिफरेंट साइंटिस्ट दे चुके थे, बट इन्होंने फंजाई को डाल करके इस पूरे सिस्टम को कंप्लीट कर दिया। वही कहता है ना, कंप्लीट करने वाले का नाम आखिर में छूट जाता है, तो वही स्टार्ट के लिए और कंप्लीट, जो आरंभ करता है और जो अंत करता है, इन्हीं दोनों के नाम छूट जाते हैं। तो वही इसने आर एच विटाकर विटाकर के नाम आए और लीनियस साहब हमारे, अरिस्टोटल साहब ने स्टार्ट भी कर दिया था। मेन क्राइटेरिया क्या था इनका, इन्होंने इंक्लूड किया cell structure, body organisation, mode of nutrition, reproduction, phylogenetic relationship, ये पांच है। इसकी एक ट्रिक बताता हूं मैं तुम्हें, इसकी ट्रिक है R C P M T, पहले एक ना एग्जाम हुआ करता था यूपी के अंदर, सीपीएमटी एग्जाम हुआ करता था, स्टेट गवर्नमेंट लिया करती थी वो एग्जाम, अब सबको इंक्लूड करके इसमें डाल दिया गया है। ये आपका एमसीए, एमसीए लेने लग गया है सबका, neet ऑलमोस्ट पूरा कॉमन कर दिया। तो पहले एक एग्जाम चला था आरसीपीएमटी। तो आरसीपीएमटी क्या है, इसकी ट्रिक है याद रखने की कि कौन सी क्या क्या चीज़ याद रखना है, कि मेन क्राइटेरिया क्या था क्लासिफिकेशन के, जो हमारे विटाकर साहब ने दिए थे, वो मेन क्राइटेरिया क्या था क्लासिफिकेशन के, वो थे आरसीपीएमटी। आरसीपीएमटी मतलब आर से क्या है, रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन बोलो, मोड ऑफ रिप्रोडक्शन बोलो, कोई इशू नहीं है ना। रिप्रोडक्शन। सीपीएमटी से क्या आएगा, सी से क्या आएगा, सेल स्ट्रक्चर। अच्छा एक बात और, सेल स्ट्रक्चर, इसके साथ एक चीज और ध्यान रखने, एक चीज और ध्यान देने वाली बात है कि कहीं कहीं न्यूक्लियस ही पूछ लेता है, सेल न्यूक्लियस है ना, कहीं ये बात ही पूछ लेता है। ये सेल न्यूक्लियस वाली बात क्यों पूछी, क्योंकि मोनरा ग्रुप के अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं थी, दैट्स वाई सेल न्यूक्लियस की बात पूछी। सेल स्ट्रक्चर बोल देता है या फिर सेल न्यूक्लियस भी बोल देता है, तो घबराने वाली ऐसी कोई बात नहीं है ना। और पी मतलब फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप, फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप है ना। एम मतलब mode of nutrition, mode of nutrition. T मतलब थैलस ऑर्गेनाइजेशन है ना, यही है सब थैलस ऑर्गेनाइजेशन। थैलस ऑर्गेनाइजेशन लिख सकता है या इसको ही सेल स्ट्रक्चर का भी थोड़ा कभी कभी दे देते हैं, थैलस ऑर्गेनाइजेशन भी लिख सकते हैं ना इसको, कि अब थैलस आएगा पूरा फंजाई किंगडम में थैलस होते हैं कि बॉडी कैसे होती है वो सब। <coughs> ये बता दिया कि टेबल 2.1 में सारे इनके कैरेक्टरिस्टिक बता दिए हमने, बता दिया था अभी। अब थ्री डोमेन सिस्टम, हाँ एक चीज़ और, अब प्रॉब्लम क्या पड़ने लग गई ना कि मोनरा के अंदर कुछ ऐसे ग्रुप आने लग गए कि जिनकी स्पेसिफिसिटी अलग थी, मतलब वो अलग ही काम कर रहे थे, ठीक है ना। कोई बहुत खतरनाक टेम्परेचर में रह रहा था, कोई कोई जहाँ पर ऑक्सीजन नहीं है वहाँ रह रहा है, कोई बहुत मतलब साल्टी एरियाज में रह रहा है। तो ये बैक्टीरियाज भी आए। अब मोनरा ग्रुप को फिर वहाँ डिवाइड किया गया, तब वहाँ से कौन से बने ये थ्री डोमेन सिस्टम, डोमेन बने। डोमेन मतलब एक एक ग्रुप, डोमेन मतलब एक पूरा ग्रुप, एक पूरा मतलब कम्युनिटी टाइप का डोमेन बनना स्टार्ट हुआ। अब डोमेन में क्या क्या हुआ देखो, अब हमारे पास क्या थी, हमारा पूरा मोनरा ग्रुप था एक, ठीक है, एक पूरा डोमेन ये हो गया मोनरा ग्रुप का। तीन डोमेन थे ना बस, थ्री डोमेन्स याद रखना, थ्री डोमेन्स थे। थ्री डोमेन्स में एक पहला डोमेन्स कौन सा था, मोनरा था, और मोनरा के बाद जितने भी आगे जितने भी थे ये एक अलग डोमेन में रहे। आगे के जितने किंगडम थे कौन कौन से, प्लांटे हो गया, एनिमिलिया हो गया, ठीक है, प्रोटिस्टा हो गया, प्रोटिस्टा और तुम्हारा फंजाई हो गया, है ना। ये चारों एक अलग डोमेन में रहे और मोनरा एक अलग डोमेन में रहा। अब बोलोगे सर ये तीन डोमेन कहाँ से हो गए? तीन नहीं हुए, लेकिन इन्होंने क्या किया, मोनरा के दो ग्रुप में डिवाइड किया। कौन कौन से, एक तो आर्की बैक्टीरिया, हालांकि पहले you bacteria लिखना चाहिए लेकिन वो हम बाद में देखेंगे, उसका परसेप्शन अलग है, और यू बैक्टीरिया।
ठीक है। तो क्या हुआ था कि अब यहाँ देखो तीन डोमेन डिवाइड हो गए, आर्की पूरा अलग डोमेन आ गया, यू पूरा अलग डोमेन आ गया, और जो थर्ड डोमेन था, थर्ड डोमेन के अंदर हमारे Plantae, Animalia, Fungi and Protista आ गया। तो इसका मतलब है थ्री डोमेन सिस्टम, ठीक है। तो आपको इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए कि थ्री डोमेन सिस्टम क्या है। थ्री डोमेन सिस्टम में कौन कौन से थे? मोनेरा को दो पार्ट में डिवाइड किया, कौन? Archaebacteria and eubacteria. हालांकि ये चीज एनसीईआरटी में नहीं है, लेकिन थोड़ा जान लेना ज्यादा बेटर है कि थ्री डोमेन सिस्टम है क्या, है ना। Proposed that divides the kingdom Monera into two domains. देखो लिखा है कि थ्री डोमेन सिस्टम में लिखा था कि मोनेरा को दो डोमेन में डिवाइड कर दिया गया, leaving the remaining eukaryotic kingdom in the third domain, है ना। और ये जो पूरा किंगडम था इसको यूकैरियोटिक किंगडम बोलते हैं, यूकैरियोटिक किंगडम। देखो ये वाला तो प्रोकैरियोटिक किंगडम आ गया और ये आ गया यूकैरियोटिक आ गया, ठीक है। तो थ्री डोमेन में आर्की बैक्टीरिया, you bacteria और, अ, यूकैरियोटिक, अब ये हो गया रिमेन, ठीक है। ये सब समझ में आ गया होगा। थर्ड डोमेन में आ गया, थर्ड डोमेन में कौन था? यूकैरियोट्स थर्ड डोमेन में थे, ठीक है। और प्रोकैरियोट्स कौन थे? फर्स्ट और सेकंड में प्रोकैरियोट थे। एंड सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन, और इसी तरीके से क्या हुआ, सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन बना। कैसे बना सर सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन? चार तो आपके ही हो गए, कौन? प्लांटे, एनिमेलिया, फंजाई और एक प्रोटिस्टा, चार ये, और दो कौन से? आर्की बैक्टीरिया एंड you bacteria. तो टोटल मिला कितने हो गए? छह किंगडम ऑफ क्लासिफिकेशन हो गए, ठीक है। अब आगे पढ़ते हैं। You will learn higher classes में आप पढ़ोगे। <coughs> हायर क्लासेस कौन सी? ट्वेल्थ के MBBS, चलो वो डिसाइड करते हैं। In higher classes let us look at the five kingdom classification to understand the issue and consideration that influence the classification system. छोड़ो इसको। और earlier classification systems include bacteria, blue green algae, fungi, mosses, ferns, gymnosperms and the angiosperms under the plants. देखो मैं क्या बता रहा था कि पह-, मैंने ये चीज़ पहले क्लियर की थी ना कि प्लांट्स के अंदर सब कुछ रखा गया था, क्यों? सेल वॉल की वजह से, इनमें सेल वॉल्स है। अच्छा ये चीज़ एनिमल में क्यों नहीं रखी गई? क्योंकि एनिमल ने पहले ही वेल डिफाइंड क्राइटेरिया कर दिया था कि सेल वॉल नहीं होगी, दैट्स वाई। <clears throat> तो अर्लियर क्लासिफिकेशन में क्या किया इन्होंने, बैक्टीरिया को, ब्लू ग्रीन एल्गी को, फंजाई को, मॉसिस को, इन सबको प्लांट में रहते हैं बिकॉज, बिकॉज इस सारे ग्रुप के पास सेल वॉल था, मेन क्राइटेरिया। अब characteristic that unified this whole kingdom that was organism include whole cell wall. मैं बोल रहा था कि क्यों कैरेक्टरिस्टिक क्या है कि यूनिफाइड, देखो यहाँ एक चीज लिखी यूनिफाइड सेल वॉल। एक चीज ध्यान रखना, एनसीईआरटी की सबसे खास बात क्या है ना कि वो जो पैराग्राफ ऊपर लिखती है ना उसके जस्ट नीचे उसका इंपॉर्टेंट लाइन, इंपॉर्टेंट लाइन लिख देती है। वही चीज कि यूनिफाइड द सेल वॉल, एक सेल वॉल की वजह से, बट एक सेल वॉल की वजह से सबको इस प्लांट किंगडम में रखना पड़ा, और ये एनसीईआरटी लिखती है। तो ये सब चीजें आपको ध्यान रखनी पड़ेगी इन देयर सेल्स।
This place together group which have widely different other characteristics. और ये जो इन, इन सब जो ग्रुप में रखा गया था इसको, इनकी डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स भी अलग थी, लेकिन इनको एक में शिफ्ट कर दिया गया था। It brought together the prokaryotic bacteria and the blue green algae with other groups which are eukaryotic. अब देखो <coughs> इन्होंने क्या किया कि इन्होंने प्रोकैरियोटिक को और यूकैरियोटिक को दोनों को एक साथ रख दिया, जबकि ब्लू ग्रीन एल्गी, यहाँ देखो लिखा है, जबकि जो ब्लू ग्रीन एल्गी है साइनोबैक्टीरिया, वो आपका ये प्रोकैरियोटिक बैक्टीरिया है, और जो दूसरे ग्रुप है वो यूकैरियोटिक बैक्टीरिया है, उनको भी एक साथ प्लेस करके रख दिया था किसके अंदर, प्लांट के अंदर, है ना, प्लांट के अंदर रख दिया था। देखो इन्होंने क्या किया, ब्लू ग्रीन एल्गी को और जो दूसरे यूकैरियोटिक सेल थे उनको भी उन्होंने प्लांट के अंदर रख दिया था, क्योंकि यूकैरियोटिक प्रोकैरियोटिक मैंने बताया था कि डिफरेंशिएट नहीं करते, यूनिसेलुलर मल्टीसेलुलर डिफरेंशिएट नहीं करते, वही सारी लाइन लिखी है यहाँ पर दोबारा से। बस एक एग्जाम्पल दे दिया, ये एग्जाम्पल मैंने आपको पहले समझा दिए थे। देखो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म का एग्जाम्पल समझाया था मैंने क्लेमाइडोमोनास, मल्टीसेलुलर एग्जाम्पल का मैंने समझाया था स्पाइरोगेरा, इन सबको इन्होंने प्लांट में रख दिया। यही डिस्प्यूट हुआ था ना प्लांट्स के अंदर कि स्पाइरोगेरा और इनको क्लेमाइडोमोनास को अलग अलग रख दिया था, ठीक है। अब देखो were place together under the kingdom algae, इन्होंने किंगडम एल्गी, हाँ एक चीज़ और, अब यहाँ पर किंगडम एल्गी ना, ये किंगडम प्लांटे का ही एक पार्ट है, मतलब प्लांटे जो किंगडम है ना उसका ही एक वो है, सब क्लास है ये, है ना। ये जो एल्गी है ना, ये एक प्लांट किंगडम का ही एक ग्रुप है, ठीक है। तो इन्होंने किंगडम एल्गी के अंदर इन दोनों को रख दिया, जबकि ये दोनों अलग अलग हैं। लेकिन एक चीज़ याद रखना, <coughs> हालांकि अभी एनसीईआरटी आगे बताएगी कि क्लेमाइडोमोनास को और इन सबको प्रोटिस्टा में रख दिया है, लेकिन पढ़ते हैं अभी किसके अंदर, एल्गी के अंदर। एनसीईआरटी की एक लाइन आएगी अभी, मैं आपको वो लाइन समझा दूंगा अच्छे से। देखो the classification not differentiate between the heterotrophic group, बता चुका हूं मैं कि फंजाई में ऑटोट्रॉफिक प्लांट्स में ज्यादा डिस्कस करने की जरूरत नहीं है सब चीजों के बारे में बता चुका हूं already. Though they are showed the characteristic difference in their cell walls, wall composition में बोला था कि वॉल कंपोजिशन के डिफरेंस में इनको आ रही थी, इस वजह से इन्होंने अलग अलग रखा था। पहले क्या था, फंजाई के पास काइटिन थी, फंजाई को उन्होंने अलग इसमें रख, इन, इन्होंने क्या बोला था कि आ, वो मल्टी सेलुलर यूनिसेलुलर ना, फंजाई तो जाहिर सी बात है मल्टी सेलुलर है, उसके बाद भी इन्होंने इसको इसमें रख दिया प्लांट में। लेकिन फिर बाद में जब डिस्प्यूट हुए तो क्या हुआ, पता चला कि फंजाई में काइटिन है, ठीक है। क्या पता चला, फंजाई में काइटिन है और प्लांट में बता चुका ऑलरेडी क्या है, सेलुलोज है। बस एक इसी विवाद के कारण पूरा फंजाई किंगडम अलग बनाना पड़ा, किसकी वजह से, सेल वॉल की वजह से। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज सेल वॉल है, ध्यान रखना, कंपोजिशन।
नहीं खत्म नहीं हुआ। In their cell walls while the green plants have cellulosic cell walls, ये मैं बता चुका हूँ ग्रीन प्लांट का सेलुलोजिक सेल वॉल्स है। When such characteristics were considered, the fungi were placed in separate group kingdom. अब जब इस कैरेक्टर को कंसीडर किया, क्या कंसीडर किया कि फंजाई में काइटिन है और प्लांट्स में सेलुलोज है। अभी जब इस कैरेक्टर को कंसीडर किया तो इस फंजाई को हमने अलग सेपरेट ग्रुप में रख चुका, ये मैं बता चुका हूँ कि पूरा फंजाई ग्रुप रख चुका। अब एक चीज और, all prokaryotic organisms were grouped together under kingdom Monera. जितने भी जो प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स है ना, उनको हमने किसमें, मोनरा में रखा। अब यहाँ विवाद पड़ गया, क्या विवाद पड़ा है सब मैं बता चुका हूँ ऑलरेडी, दोबारा दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, ठीक है। The unicellular eukaryotic organisms were placed, इसलिए तेज तेज चलेंगे हम यहाँ पर, है ना। जितने भी देखो यहाँ पर एक चीज most and most and most important चीज यहाँ इन्होंने बताई है कि प्रोटिस्टा के अंदर, ये प्रोटिस्टा, प्रोटिस्टा के अंदर, प्रोटिस्टा के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट है कि इसमें यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखना, क्या यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स, यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स हैं। वो भी इसमें देखो क्या है, प्रोटिस्टा में यूनिसेलुलर यूनिट, किंगडम प्रोटिस्टा में kingdom Protista has brought together Chlamydomonas, Chlorella, जिसको पहले एल्गी में प्लेस किया गया था प्लांट के अंदर, है ना। ये चीज बताई थी मैंने कि क्लेमाइडोमोनास यूनिसेलुलर है लेकिन सेल वॉल थी और पूरा प्लांट की तरह वर्कआउट करता था, तो पहले प्लांट में इसको रख दिया था। क्लोरेला, ये भी यूनिसेलुलर एल्गी है, ग्रीन एल्गी है, इसको स्पेस में लेके आते हैं स्पाइरुलिना सबको, क्लोरेला को। और इसको पहले अर्ली किसमें प्लेस किया था, एल्गी के अंदर विद इन प्लांट, और इन दोनों में ही सेल वॉल है विद पैरामीशियम और अमीबा। पैरामीशियम और अमीबा के अंदर भी तो सेल वॉल होती है ना, which earlier placed in, sorry, इनमें सेल वॉल नहीं होती है, पैरामीशियम और अमीबा के अंदर सेल वॉल नहीं होती है, लेकिन इनको कहाँ प्लेस किया गया था, अर्लियर एनिमल किंगडम में प्लेस किया था, ठीक है। हाँ, एक चीज पैरामीशियम अमीबा में सेल वॉल नहीं होती है और क्लेमाइडोमोनास और क्लोरेला में सेल वॉल होती है। इनको अर्लियर किसमें, किस, किसमें प्लेस कर दिया था, किंगडम एनिमल किंगडम में। देखो यहाँ लिखा है विच लेक सेल वॉल, कौन, पैरामीशियम और अमीबा के अंदर सेल वॉल नहीं होती है। It is put together organism which is earlier classification were placed in the different kingdoms. अब क्या हुआ है कि पहले मैंने बोला था ना कि जो आपका क्लेमाइडोमोनास है इसको पहले स्टार्टिंग में एल्गी में रखा गया था, लेकिन अब इनको प्रोटिस्टा में रखा गया है, लेकिन पढ़ाते कहाँ पर है, एल्गी के अंदर पढ़ाते हैं, ठीक है। तो नो डाउट क्लेमाइडोमोनास अगर आएगा और ऑप्शन में प्रोटिस्टा दे रखा है तो आप प्रोटिस्टा पे जाओगे, लेकिन सपोज अगर एल्गी दे रखा है प्रोटिस्टा के साथ तो आप एल्गी पे टिक लगाओ, क्योंकि हम पढ़ते इसको एल्गी के अंदर, तो इस चीज़ पे बहुत डिस्प्यूट है, तो उसको कोई कंसर्न करने की बात नहीं है, ठीक है।
अब ये हो गया happen because the criteria was classification change, क्योंकि क्राइटेरिया चेंज क्लासिफिकेशन चेंज होते गए इसी वजह से। This kind of changes will take place in future too depending on the improvement in our understanding of characteristics and evolutionary relationship. और इसी प्रकार के हम चेंज, हम देखो लगातार चेंज होते गए तो किंगडम्स बनते गए। और ये किंगडम ऐसा नहीं है कि स्टैटिक्स है, नहीं, क्या पता लाइफ में कुछ और चीज़ें आ जाए, भाई ये तो दुनिया है, कुछ भी हो सकता है। तो इस टाइप के चेंजेस आगे भी बढ़ते जाएँगे और जैसे जैसे हमारी अंडरस्टैंडिंग बढ़ती जाएगी इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप में, तो इन सब पे डिपेंड करते हुए हम धीरे धीरे क्राइटेरिया भी चेंज करते रहेंगे। तो लिखा है ना, take place in future depending on the improvement in our understanding of characteristics and evolutionary relationship. ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप, इसकी पूरी डिटेल में पढ़ाऊँगा तो मैं अच्छे से, है ना, इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप क्या होता है पूरा। ओवर टाइम समय जैसे गुजरता रहता है, and attempt has been made to evolve a classification system. बहुत सारे अटेम्प्ट होते हैं जो क्लासिफिकेशन सिस्टम को अटेम्प्ट करते हैं over time. Reflects not only the morphological, physiological, reproductive similarities but is also phylogenetic. अच्छा एक चीज और, <clears throat> ये दो टर्म जो है ना, इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप और दूसरा फाइलोजेनेटिक, तो ये दो टर्म बेटा कल क्लास स्टार्ट होने से पहले, मोनरा ग्रुप पढ़ाने से पहले, पहले फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे इन दो ग्रुप पे, इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप एंड फाइलोजेनेटिक। ये दो चीज ना टर्म आपके पूरी बायोलॉजी में काम आएँगे, जेनेटिक्स को लेके, इवोल्यूशन को लेके, सभी में काम आएँगे। इलेवेंथ क्लास वाले बच्चे यहाँ पर, neet क्लास वाले, neet जो बच्चे हैं उनके आगे सब काम आएँगे। तो हम कल मोनरा ग्रुप स्टार्ट करने से पहले ये इन दो टॉपिक्स पे बहुत अच्छी तरीके से बात करेंगे, एकदम अच्छी तरीके से आपको वो कर देंगे। बाद में फिर in this chapter we study the characteristics of fungi, Whittaker classification पे, एनिमिलिया पे, एंड ये सारी चीज़ें कर लेंगे, एंड then इसको कल करते हैं। तो thank you all of you students, पढ़ते रहिए, है ना, अच्छे से। Thank you.